आज शेयर कर रही हूँ कच्चे आलू से बना हुआ एक ऐसा क्रिस्पी और टेस्टी नाश्ते की रेसिपी जिसे एक बार बनाने के बाद आप हर बार इसे बनाना पसंद करेंगे। नाश्ते को बनाना जितना आसान है, खाने में उतना ही टेस्टी ये बन करके तैयार होता है। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को छोटा सा लाइक कर दीजिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए टोटल मैं चार आलू का इस्तेमाल कर रही हूँ। आलू बहुत ही मीडियम साइज़ का है, यानी कि छोटे साइज़ के आलू हैं, तो इसीलिए मैं यहाँ पे चार आलू का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप बड़े आलू इस्तेमाल कर रहे हैं तो दो आलू का इस्तेमाल करें। आलू को काटने का तरीका बता रही हूँ। सबसे पहले आलू को छील ले और इस तरीके से पतले पतले स्लाइस में काट करके तैयार कर ले। फिर एक एक स्लाइस के ऊपर इस तरीके से इकट्ठा कर लेंगे और चाकू की मदद से एकदम बारीक बारीक से लच्छे काट करके तैयार करेंगे। अगर आप आलू को इस तरीके से काट सकते हैं तो इस तरीके से काट लें, या फिर आलू को मोटे वाले ग्रेटर से कद्दूकस कर लें। लेकिन याद रहे कि आलू के लच्छे आप लंबे लंबे निकाल करके तैयार कीजिएगा। टोटल मैं यहाँ पे चार आलू इस्तेमाल कर रही हूँ, तो सारे आलू को मैं काट करके तैयार कर ली हूँ। आलू को काटने के बाद आलू को एक से दो पानी अच्छे तरीके से धो ले और सूती के कपड़े में आलू को रख करके अच्छे तरीके से आलू के लच्छे को पोंछ ले, यानी कि आलू के लच्छे में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। अब बारीक कटे हुए आलू को एक बोल में डालेंगे। देख पा रहे होंगे आलू में बिल्कुल भी पानी नहीं है। इसी के साथ अब मैं इसमें डालूंगी बस एक प्याज। चार आलू के लिए मैं यहाँ पे एक मीडियम साइज का प्याज इस्तेमाल कर रही हूँ। प्याज को भी इस तरीके से लंबे लंबे स्लाइस में काट करके तैयार कीजिएगा। चार से पाँच हरी मिर्ची डाल रही हूँ। आपको जितना तीखा खाना पसंद है उसके अनुसार से हरी मिर्ची इस्तेमाल कीजिएगा। एक चम्मच डाल देंगे कद्दूकस किया हुआ लहसुन, एक चम्मच डालेंगे कद्दूकस किया हुआ अदरक, थोड़ा सा बारीक कट के हुआ हरा धनिया डालेंगे, आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे यानी कि स्वाद के अनुसार। आधा छोटा चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ लाल मिर्च के पाउडर। तो आज का नाश्ता बनाने के लिए मैं यहाँ पे मैदा का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप मैदे के जगह पे बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बिना बेसन का एक बार इस नाश्ते को बना करके देखिएगा, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मैं यहाँ पे टोटल चार चम्मच मैदा का इस्तेमाल की हूँ। तो जो हम घर में रेगुलर चम्मच इस्तेमाल करते हैं ना, तो उसी चम्मच से मैं यहाँ पे चार चम्मच मैदा का इस्तेमाल की हूँ। मैदा को डालने के बाद अच्छे तरीके से इन्हें मिक्स करेंगे। देख पा रहे होंगे अभी मेरे पास एक चम्मच मैदा जो था ना वो बच गया था, तो इसमें मैं मैदे को डाल दूंगी और इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। अभी आपको मिक्स करने में बहुत दिक्कत आएगी क्योंकि इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है और हम पानी का इस्तेमाल भी बिल्कुल भी नहीं करने वाले हैं। तो एक बार इस तरीके से इन्हें मिक्स कर ले और ढक करके छोड़ देंगे बस दो से तीन मिनट के लिए, क्योंकि नमक का इस्तेमाल किए हुए है ना, तो नमक डालने से आलू में जो पानी होता है और प्याज में पानी होता है वो छोड़ देता है। और देखिए तीन मिनट के बाद दिखा रही हूँ। अब देखिए इस तरीके से मुट्ठी से उठा के बांधिएगा ना, बहुत ही ईजिली ये बन जाता है। तो हम इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अब एक मिनट के लिए इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। अगर आपको इस नाश्ते को और ज़्यादा क्रिस्पी बनाना है तो आप इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लावर या फिर अरारोट इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर चावल का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे केवल मैदे से बना रही हूँ। इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और देखिए हमारा मिश्रण जो है अच्छे तरीके से बन करके तैयार हो चुका है। हाथों को धो करके साफ कर लेंगे। हाथों में थोड़ा सा तेल लगा ले, पानी का इस्तेमाल आपको बिल्कुल भी नहीं करना है।
तो जिस प्लेट में नाश्ते को बना करके रखने वाले हैं, उस प्लेट में भी थोड़ा सा आप तेल लगा ले ताकि ये प्लेट में बिल्कुल भी ना चिपके। थोड़ा थोड़ा सा मिश्रण उठाते हुए इस तरीके से हाथों से बॉल्स बनाएँगे। याद रहे कि बहुत ही हल्के हाथों से आप इसका बॉल्स बना करके तैयार कीजिएगा ताकि तेल में जाते ही फटाफट से ये पक जाए, क्योंकि कच्चे आलू है ना तो हाथों से ज़्यादा मतलब प्रेशर लगाते हुए मत बांधिएगा। हल्के हल्के हाथों से इस तरीके से छोटे छोटे से बॉल्स बना करके तैयार करेंगे। आपको जितना बड़ा या छोटा नाश्ता बनाना है उसके हिसाब से आप नाश्ते को बना करके तैयार करें। फिलहाल मैं यहाँ पे इतने सारे बना ली हूँ। अब चलिए गैस की तरफ चलते हैं और इसे फ्राई करते हैं, क्योंकि ज़्यादा देर के लिए आप इसे बिल्कुल भी मत छोड़िएगा। जितना ज़्यादा देर के लिए आप इसे रखिएगा उतना ही ये पानी छोड़ेगा। तो चलिए अब इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए तेल जो है मीडियम गर्म होना चाहिए और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम होना चाहिए, क्योंकि कच्चे आलू हैं तो हाई फ्लेम पे इसे बिल्कुल भी मत पकाइएगा, नहीं तो ये जल जाएंगे और आलू अंदर से अच्छे तरीके से नहीं पकेगा। तो गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखते हुए नाश्ते को आप फ्राई करें। आप इसे आलू प्याज के पकौड़े भी बोल सकते हैं, लेकिन पकौड़े अक्सर बेसन से बनाए जाते हैं, लेकिन एक बार इस तरीके से मैदे से बना करके देखिएगा, बिल्कुल इसका टेस्ट अलग आता है, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और देखिए ये तीन से चार मिनट में जो है ना अच्छे तरीके से फ्राई हो जाते हैं। तो बस एक बड़ी सी करछी ले लेंगे और इन्हें अच्छे तरीके से हम तेल से बाहर निकाल लेंगे। अभी आप देख पा रहे होंगे जो तेल इस्तेमाल किए हुए थे वो बिल्कुल भी गंदा नहीं हुआ है, अच्छे तरीके से ये फ्राई हो चुके हैं। तो बस इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे और इसी तरीके से मैं यहाँ पे सेकंड बैच को भी फ्राई कर लूँगी। तेल बिल्कुल भी गंदा नहीं होता है, ये सबसे अच्छी बात है। और देखिए इन्हें अच्छे तरीके से एक एक करते हुए डाल दूंगी और सेकंड बैच भी हमारा अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है। तो आप इसे चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। अक्सर अभी सारी जगह बारिश हो रही है तो आप इसे ज़रूर से बनाएं, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और देखिए मैं यहाँ पे इतने सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर ली हूँ। आप चाहे तो इसके साथ हरी मिर्च को भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें बहुत सारी हरी मिर्च डाली हूँ ना, तो ऊपर से मैं यहाँ पे हरी मिर्च का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। तो अगर आज मेरी आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई हो, आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को बस छोटा सा लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में जरूर शेयर कीजिएगा। देख पा रहे होंगे आलू जो है अंदर से अच्छे तरीके से पक चुका है। इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए।